जनपद में सुतंता दिवस की औसर पर नौकायन पर एक लाख लोग एक साथ रास्टरगान और रास्टरगीत गाएंगे जिसके संबन्द में जीडियो पाध्यक्ष प्रेमरेंजन सिंग ने बताया कि भारत सरकार और प्रदेश सरकार से निर्दीश प्राप्त हुआ है कि हर घर तिरंगा फैराये जाए जिसको देखते हुए एक भव्य कारेकरम नौकायन पर जीडिये आयोजित करने जा रहा है जिसमें एक लाख लोग एक हाथ में तिरंगा लेकर रास्टरगान और रास्टरगीत गाएंगे जिसमें शामिल होने के लिए शहर के इंजिनिरिंग कॉलिज डीडियो तिरंगा कारेकरम चल रहा है इस कारेकरम के माध्यम से जीडिये का एक महतुपूर्ण योगदान साबित होगा जिसके लिए सभी तैयारियां पूरी की जा चुकी है इसलिए मेरा सभी नागरिकों से अपील है कि अपने घरों पर तिरंगा जरूर लगाएं इस संबन में के वे जीडियो पाध्यक्ष प्रेम रजन सिंग ने कहा देखे जिस तरह से भारसरकार से और शाषन से निर्देश प्राप्थ हुए थे हर घर तिरंगा कायक्रम पूरे गोरगपूर शेहर में बहुत हर्शो लास से मनाया जा रहा है यहाँ पर अल्रडी एक्टिविटीज बगरा शुरू हो गई है उसी क्रम में हम लोग ने 15 अगस्त को बहुत ही भब कायक्रम आयोजन करने जा रहे है नौकायान छेत्र में रामगरताल छेत्र में जिसमें एक लाग प्लस लोगों के आनी के संभावना है शहर के सभी लोगों को बुलाया गया है खासकर इंजिनिंग कॉलेज, मेडिकल कॉ तरंगा कायक्रम भारसरकार का चल रहा है उसमें हम लोग अभी एक अमुल योगदान होगा तो उसमें माइक में अनाॉंस्मेंट होगा सभी लोग सावधान की पुद्रा में आ जाएंगे और सभी लोग के हाथ में एक एक तिरंगा जंडा होगा और उसको पकड़के सब ल ही निवेदन रहेगा कि जो ये कायक्रम चल रहा है सभी लोग अपने अपने घरों पे तिरंगा जंडा लगाएं और साथ में जो हम लोग के जिला प्रसाशन की तरब से या गुरखपुर विकास पादिकण की तरब से या अन्य विद्वाओं की तरफ से तरवाम कायक्रम चला जा रहे हैं उसमें भाग लें और 15 अगस्त को शाम को 6 बजे नौकायन पर जरूर आएं मैं बताना चाहूंगा कि ऐसा अन्भा उनको प्राप्त होगा कि वो जीवन वह इसको भूल नहीं पाएंगे बहुत ही अच्छा कायक्रम होगा